सभापती मोदे, सरव पर्थम मैं बहुजन समाज में जन्में सभी संतों गुर्वों महान पुर्षों को नमन करता हूँ जिन मैं महात्मा जोती बाफूले, डॉक्टर बावा साब अम्बेटकर और मानेवर काशी राम साब को मैं याद भी करता हूँ आज के दिन पर साब साब नगीना की महान जनता और भी मारमी और हमारी पर्टी आजार समाज पर्टी काशी राम के साथियों का भी धन्यवाद करता हूँ इसके बाद अपने कुल गुरु जगद गुरु सद्गु रवधाज जी महराज को भी मैं नमन करता हूँ दुनिया को लगबग 600 साल पहले बेगमपुरा शेहर के रूप में दुनिया का सबसे महाल लोक्तांत्रिक दर्शन दिया अध्यक्स मोदे माने सभापती जी 14 अगरत 1947 को ये देश अंग्रेजों के अधीन था 15 अगरत 1947 को हम लोग आजाद हुए 16 अगरत 1947 को देश आजादी मे में था लेकिन धन दर्ती राजपार्ट में बटवारा नहीं हुआ जो साधन संसाधन थे उनमें बटवारा सही रूप सना होने कारण एक बहुत बड़ी अबादी सुधाव से वंचित और सम्मान से वंचित रह गई उनको सम्मान देने के लिए और अंतिम व्यक्ति तक सु और साथ साथ संख्या के अधार पर आरेक्षन जो है वंचित वर्गों का बढ़ाया जाएगा उसके साथ साथ जब राजपती जी अभीवाशन पर बात रख रही ती तो उन्होंने सहरी और ग्रामिन शेत्रों के विकास की बात कही और ये भी कहा कि दुनिया में सबसे उत् स्थानों में बाउजन समाज के जो छात्र हैं उनके साथ कास्ट अच्टोरिटी हो रही है लेंद खॉन के हत्या हो रही है साथ साथ जो सरकारी करमकारियें हैं दफ्तरों में उनके साथ भी जैसेश्टी ओभी सी और मुस्लिम और अन्य धार्मी कलब संखे के उनके साथ भी मानने सभापती जी जातीकत और धार्मिक जो है सभापती जी भाजपाने चुनावी लाब के लिए सबका साथ सबका विकास के नारे दिये जो खोकले हैं क्योंकि दस साल में दलिप पिछड़े अधिवासी मुस्लिम और अन्य धार्मिक लख संके जो अत्यचार हुए हैं वो किससे छिपेवे नहीं हैं ये गलत है ये बंद ह होना चाहिए सभापती महोदे जी महामाहिम राष्टपती जी के अभी बासन में नीजी छेत्रों में स्टी ओवी सी को रिजर्वेशन देने का कोई उल्लेक नहीं हुआ है जो कि आज चर्चा का विसा क्योंकि 98% प्राइवेट सेक्टर है 2% सरकारी सेक्टर है तो 98% पड़ेगा माने सभापती जी जिस छेत्र से मैं चुनके आऊ नगीना से वह बहुत पिछड़ा छेत्र है उस छेत्र में कोई विसेस आर्थिक पैकेज नहीं दिया गया रोजगार की सेवाई नहीं है नोजवान प्लायन करता है आई आई टी आई एम एमस केंद्रे विद् प्लायन के चिक्सा में और चिकिसा संख्तानों के अस्थापना होनीचे जो कि नहीं है और माने सभापती जी मानसून से तरा गया है मेरा छेत्र बाड से बहुत प्रभावित है इसलिए मैं आप से आगरे करूँगा कि वहां के लोगों को बाड संजा दिलाई जाए माने सिमाओं में घुस्पेट कर रहा है इसलिए अगनिवीर योजना को उटा कर पूना सैना भरती शुरू की जाए और साथ साथ भारत की सबसे प्राचीन वे बहादूर रेजिमेंट में से एक शमार रेजिमेंट को पूने बाहर करा जाए ऐसा भी मेरा आप से आख रहा है मान जहननी पड़ती है जबकि सरकार ने धन्ना सेटों का 15 लाग क्रोड रुपय माप किया है इस और हमें ध्यान देना पड़ेगा हमारी आने वाली पीडियो को एक कर्द चुकाना पड़ेगा माने सभापती महोदी जी किसानों को MSP की लीगल गारंटी तथा किसानों का कर्द माप होना चाहिए साथ साथ दो प्रेल 2018 को SCST के बच्चों पे बहुत बड़े पैमाने पे मुकदमे लगे थे वो हमारी लड़ाई सही थी यह सुप्रिम कोर्ट नहीं माना और बाद में सरकार नहीं माना वो मुकदमे तुनत वापिस होने चाहिए माने सभापती जी प्रेस जो है उस पे भी सिकंजा कसा जा रहा है जो पत्रकार सरकार खिला बोलता है नोकरी से हाथ दोना पड़ता है और सोचल मीडिया आमारा आतियार है उस पे तरह तरह के परतिमा लगा जा जा रहे हैं और विरोध करने वालों को सोचल मीडिया हैंडल भी सस्पेंड करा दे जा कोई पूछने वाला नहीं खून के आंसु रो रहे हैं बच्चे विरोजगारी का दंस युवा जेल रहे हैं इसलिए मेरा आग रहा है कि युवाओ के लिए कि पर समाप्त करें चाहिए माने सभापती जी मैं पहली बार बोल रहा हूं आप कहेंगे मैं बैठ जाओंगा मैं सवेदानी मर्यादा को पालन करूंगा बगर हमको माने सभापती जी सुनी रहे हैं अधेक सभापती जी नारी सम्मान की बात करने वाली सरकार हमने मनिपूर देखा सर हमने पहलवान बेट पिछड़े और मुस्लिम वर की आदिवासी वर की महिलाओं के साथ आज भी NCRB का डाटा कहता है सर जो जुल्म हो रहा है वो सेन यह नहीं है सर साथ साथ कोवीड में तैरती हमने कोवीड पर बहुत सुना सर कोवीड में तैरती लासे भी घंगा में हमने देखिये सर और मतूर करके जिसे निकाला जारा लेटल एंट्री करके जिस तरह हमार राष्टे बंद के जारे यह भी हम देख रहे हैं सब अबती जी साथ साथ मेरा यह कहना है सर यह सबका इशू है कि प्राइवेट करमचारी सर और सरकारी भी कई जगा पर आठ से ज्यादा घंटों से काम करते ह और उनको जब सर उसीत वेतन भी नहीं मिलता तो नियूंतम वेतन 20,000 रुपे तैहो और 24 गंटे की जीटी उधारन के तोर पर यूपी पुलिस सर बहुत पूरा काम करते हैं वो लोग वो राजी के विसे हैं आप यहां सर मैं आपके आपके राज्य सरकार के लिए भी आपक जी राश्ट्पती जी ने धर्म के बारें बात की थी राम मंदिर से पहले हमारे गुरूगर तुकलगाबाद का फैसला है था राश्ट्पती जी वो सभापती जी अभी तक डिली में सधीत सद्वीर अवदाज जी मारण का गुरूगर नहीं बना साथ-साथ सभापती जी अपनी बात को खतम करते विए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि जितना देश दूत्रों का ऐसार इतना हमारा भी है हम ने के लिए पैदा नहीं हुए जो चाहता हमारी हत्तिया कर देता है मुझे रखने पे घोडी बैटने पे मट्की चूने पे हमारी हत्तिया है पर क्या बदला है सर 70 साल बाद भी दलित पिछडे मुसल्मानों पर इंसा निरुकूरिये सर मेरा आप से संजक्षन के साथ यह आग रहे है कि इन घटनाओं को रोका जाए और देश किसी की बपोती नहीं है देश सविधान से चलता है सर और सविधान से चलेगा सविधान चे